Hi guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सी चटपटी सी एक चीज़, वो है amla candy. तो देखिए मौसम चल रहा है अभी सर्दियों का और आंवले का मौसम चल रहा है। बहुत ही फ्रेश फ्रेश आंवला आते हैं ये मौसम में। और आंवला की बात की जाए तो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होता है, हमारी स्किन के लिए, हेयर के लिए, आई साइट के लिए। कई लोग तो इसको, इसका पाउडर बना के मेहंदी में भी डालते हैं बाल काले करने के लिए, और कई लोग स्किन पे ग्लो लाने के लिए इसका जूस वगैरह पीते हैं। बच्चे जूस नहीं पीते, बच्चे नाटक करते हैं जूस पीने के लिए, तो इसीलिए हम आज बनाएंगे amla candy, जो कि बच्चे भी खुश होकर खाते हैं। कि amla candy बनाने के लिए मैंने आधा किलो आंवला ले लिए हैं इधर, और इनको हम उबालेंगे नहीं बिल्कुल भी, इनको हम स्टीम से बनाएंगे। और इधर स्टीम के लिए मैंने पानी रख दिया है बॉईल होने के लिए। तो देखिए पानी हमारा उबलना शुरू हो गया है। अभी मैं इसके ऊपर ये जाली रख दूंगी, जो हमारे ये पतीला ढकने वाली दूध वगैरह के लिए हम लेते हैं ना, दूध वगैरह को ढकने के लिए वो जाली रख दूंगी। अगर आपके पास ये नहीं है तो आटा छानने वाली छाननी तो आपके पास ज़रूर होगी, आप वो रख सकते हैं इधर। तो अभी हम इसके ऊपर सब आंवला डाल देंगे। तो देखिए आंवला मैंने पूरे इस पे रख दिए हैं। अभी हम इनको ढक्कन लगाते
हाई फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए ऐसे ही ढक के छोड़ देंगे। तो चलिए अभी हम फाइव मिनट के बाद इनको चेक कर लेते हैं।
तो देख सकते हैं आप, देखिए अपने आप ही इधर आ, ये स्टीम जा रही है, आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा। देखिए अपने आप ही ये सब क्रैक्स आ गए हैं इन पे, तो इसका मतलब है आंवला हमारे अभी रेडी है। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और सब आंवला को हम ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल के रख देते हैं। तो देखिए ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं कितनी इजीली देखिए इसके ये पीसेस आराम से निकल रहे हैं। तो हमें ये ऐसे ही आंवला के सब पीसेस निकाल के एक बर्तन में रख देने हैं और उसके बाद हम इनमें चीनी डालेंगे। आप चीनी की जगह पे गुड़ भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं चीनी डाल रही हूँ। तो देखिए कितने आराम से निकल रहे हैं, ये गुठली हम सेपरेट कर देंगे। तो देखिए आंवला मैंने पूरे निकाल लिए हैं। अभी हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी मैंने इधर एक कटोरी ली है, यानी कि 200 ग्राम के करीब है ये चीनी। आप चाहो तो इधर कम ज़्यादा कर सकते हैं चीनी, लेकिन ज़्यादा भी डालेंगे तो कुछ फ़ायदा नहीं है। तो देखिए हम इसमें अभी चीनी ऐसे डाल देंगे, इसको चीनी की ऐसे पूरी कोटिंग कर देंगे और इसको हम ढक के आ, तकरीबन एक दिन के लिए तो हमें इसे रखना पड़ेगा।
क्योंकि ये जो चीनी है पूरी मेल्ट हो जानी चाहिए और अच्छे से चीनी का जो जूस है इसके अंदर चला जाना चाहिए, यानी कि आंवला जो हमारे है वो अच्छी तरह से मीठे हो जाने चाहिए। तो उसके लिए हम एक दिन के लिए इसको ढक के ऐसे ही छोड़ देंगे। तो एक दिन के बाद देखिए ये जो चीनी थी हमारी अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो चुकी है और ये चीनी का जो मीठापन है आंवले में चला गया होगा, क्योंकि एक दिन का टाइम काफ़ी रहता है उसके लिए। अभी हमने एक थाली ले ली है, उसके ऊपर एक कॉटन का कपड़ा रख लिया है। अभी ये जो सब आंवला है ये कॉटन के कपड़े के ऊपर अच्छी तरह फैला देंगे और इनको हम धूप लगाएंगे। दो से तीन दिन लगेंगे इनको ड्राई होने के लिए। अगर अच्छी कड़क धूप है तो दो दिन में ही अच्छे ड्राई हो जाएंगे ये आंवले। तो मैंने अच्छी तरह से सेट कर दिए हैं इस पे कपड़े पे। अभी मैं इनको धूप में रखने जा रही हूँ। और ये जो हमारा शुगर का सिरप बच गया है इसको हम फेंकेंगे नहीं, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। आप इनको अच्छी तरह से छान के शरबत के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आ रहा है उसमें से आंवला और ये शुगर का खट्टा मीठा टेस्ट आ रहा है। बहुत अच्छा शरबत भी बनेगा इसका। नहीं तो मैं शरबत नहीं बनाऊंगी, मैं इसे क्या करूंगी, मैं और आंवला लेके उनको थोड़ी सी स्टीम दिला के, जैसे अभी किया था हमने, और इसमें और मैं एक दिन के लिए उसमें डाल के रख दूंगी और, और कैंडी इसमें से एक किलो, आधा एक किलो कैंडी और बन जाएगी ये वाले सिरप में। तो मैं ऐसे इसको यूज़ करूँगी।
तो आज है दूसरा दिन। देखिए मैंने कल के दिन की इनको पूरी धूप लगाई है और आज का भी आधे दिन की मैंने इनको धूप लगाई है। तो अच्छी तरह से हमारे आंवला है जो सूख चुके हैं। अभी हम इनको दूसरी प्लेट में निकाल के और इसके ऊपर शुगर का पाउडर की कोटिंग कर देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो इनको ऐसे भी छोड़ सकते हैं, ऐसे भी इनका अच्छा टेस्ट आएगा, मीठे होंगे अंदर से। तो ये आप बिल्कुल ऑप्शनल है, आप शुगर डालो नहीं डालो। तो इसके ऊपर चटपटा सा टेस्ट लाने के लिए हम चाट मसाला डाल देंगे, नहीं तो फिर मैं ये काला नमक डाल रही हूँ, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है इनका। तो गाइस कैसी लगी आपको आप आज की ये amla candy बनाने की मेरी रेसिपी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना और साथ में ही दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचेगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.